Samsung ने अपनी नई Galaxy A Series को यहाँ पे निकाल दिया। और अगर आप लोगों को नहीं मालूम तो Galaxy A Series Samsung की सबसे ज्यादा सक्सेसफुल सीरीज है। मतलब मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, 2021 में जितने Samsung ने फोन बेचे थे ना उसमें से 58% सिर्फ Galaxy A Series के अंदर बेचे हैं। एम, एफ, एस और जो उनकी बाकी सीरीज होती है फोल्ड, फ्लिप, वो सब अलग ही आ जाते हैं। लेकिन इसके रिलेटेड यहाँ पे इन्होंने A Series में जो नए तीन फोन लॉन्च किए वो काफी कमाल के, A53, A33, A73 और इवन बात किया तो लग रहा है कि A53 शायद बहुत ही जल्द इंडिया में देखने को मिल सकता है। इसका जो लाइव पेज है Samsung इंडिया की वेबसाइट पर लाइव है, प्री ऑर्डर भी ट्वेंटी फर्स्ट मार्च से स्टार्ट होने वाले हैं। लग रहा है कि A53 आएगा, उसके बाद देखते हैं कि A33, 73 कब आते हैं, लेकिन चीजें काफी एक्साइटिंग लग रही है। और एक राज की बात बताऊं लोगों को आप कि Samsung के लिए सबसे इंपॉर्टेंट सीरीज है ना वो उसकी A Series है। बाय the way इसके ऊपर एक मैंने काफी अच्छा वीडियो बनाया है, काफी मजेदार है, आई बटन में लिंक दे रहा हूं कि उस A Series इतनी पॉपुलर क्यों है और उसके पीछे इतना बड़ा रीजन क्यों है। ये वीडियो खत्म होने के बाद उस चीज को भी चेकआउट कर लेना। लेकिन सबसे पहले बात करता हूँ कि यहाँ पे A Series में कुछ ऐसी चीजें करी, यानी कि A33, A53, 73 तीनों ही फोन में, जिसे देख के लग रहा है कि ये चीजें कुछ कॉपी करनी चाहिए दूसरी एंड्रॉइड कंपनीज को। मतलब मेरे कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे उन्होंने इस बार गूगल को धो दिया। मतलब खुद बिलीव नहीं करोगे कि यहाँ पे गूगल वाले खुद अपने फोन के अंदर एंड्रॉइड के वर्जन के कितने अपडेट देते हैं, लेकिन वहीं यहाँ पे जो Samsung रहती है ना, ये चार मेजर एंड्रॉइड के अपडेट देने वाली है। ये तीनों ही फोन जब वो out of the box Android 12 के साथ आते हैं, वन you आई 4.1 चल रहा है ऑलरेडी पब्लिकली जो ग्लोबल लॉन्च हुआ था उसमें इंफॉर्मेशन उन्होंने दी थी। लेकिन सबसे अच्छी चीज उन्होंने जहाँ पे जो लॉन्च इवेंट में बताई थी वो ये थी कि चार मेजर एंड्रॉइड के अपडेट लेगा। मेरे को ऐसा लगा था कि चलो एस सीरीज ये फ्लैगशिप लाइनअप पे चलो उस तक देंगे, लेकिन अगर ये A Series तक अगर चार साल के एंड्रॉइड अपडेट, यानी कि चार मेजर एंड्रॉइड के अपडेट, यानी कि अभी आपने A Series का एक फोन खरीदा और उसे एंड्रॉइड 16 का अपडेट मिल रहा है, ये बहुत ही ज्यादा कमाल की बात होगी। ये चीज दूसरी कंपनियां क्यों नहीं करती? और एंड्रॉइड अपडेट के मामले में तो गूगल के भी बाप निकल गए Samsung वाले। ये सच में काफी बड़ी चीज हो जाती है। खैर ये देखा तो मेरे को काफी इंटरेस्टिंग चीज लगी इन तीनों ही फोन के साथ। इसके साथ दूसरी चीज काफी अच्छी लगी आईपी रेटिंग। अभी भी देखा तो मेजोरिटी एंड्रॉइड फोन बनाने वाली कंपनीज आईपी रेटिंग में पीछे रह जाती है। वो सोचते कि क्या फीचर होगा, क्योंकि आईपी रेटिंग इंप्लीमेंट करना पड़ता है महंगा। लेकिन उन कंपनीज को यहाँ पे बात बताने की जरूरत है कि इंडिया में होता है मानसून, मानसून में होती है भयानक बारिश, और बारिश में आपका फोन गीला हो सकता है, भीग सकता है, गीले हाथ लग सकते हैं, तो आईपी रेटिंग हो तो थोड़ी सी सेंस ऑफ प्रोटेक्शन मिलती है ना। कहने का मतलब यहाँ पे यह है कि अगर आईपी रेटिंग नहीं, स्प्लैश रेसिस्टेंस है तो थोड़ा आपको एक डर रहेगा, लेकिन आईपी रेटिंग है तो आपको ये डर नहीं रहेगा ना कि बारिश में आपका फोन थोड़ा भीग जाए तो खराब ना हो जाए। ये एक काफी अच्छा फीचर है जो पता नहीं हमें इंडिया में इतना देखने क्यों नहीं मिलता। पचास हजार रुपए के ऊपर की भी बहुत लिमिटेड फोन है जिनमें आईपी रेटिंग आता है, लेकिन ये अच्छा काम किया A Series में A33, 53, 73 तीनों ही फोन में आईपी रेटिंग दे दी। और इसके बाद एक और अच्छा काम किया वो है OIS का। Samsung ने प्रॉमिस किया था कि A Series के अंदर 2022 के अंदर वो OIS यहाँ पे इंट्रोड्यूस करेंगे और तीनों ही फोन के अंदर OIS डाला है। हालांकि कैमरा सेंसर वगैरह का फर्क है वो मैं आपको यहाँ बता देता हूँ। जैसे कि A33 में 48 मेगापिक्सल का कैमरा है f1.8 aperture के साथ, उसमें OIS है। A53 में 64 MP का कैमरा है 1.8 अपर्चर के साथ OIS, और जो A73 है उसमें f1.8 का अपर्चर है और उसमें भी OIS है। इसी के साथ ही बात करें तो A33 में अल्ट्रा वाइड है 8 MP का, बाकी A53 A73 में 12 MP का अल्ट्रा वाइड देखने को मिलता है। इसके साथ ही 5 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा तीनों ही फोन में है और 2 मेगापिक्सल का जो डेप्थ सेंसर है वो यहाँ पे देखने को मिल रहा है A33 में, और A53 A73 में 5 मेगापिक्सल है। मतलब देख सकते हो मोटा मोटा यहाँ पे डिफरेंस क्या है कैमरा इमेज सेंसर का। A33 में 48, फिर 64, फिर 108, और ये Samsung ने काफी सही काम किया है। और ये देख के लग रहा है कि Samsung के फोन में 108 MP का कैमरा तब आ रहा है जब यहाँ पे देखा जाए तो उनके S series तक ये चीज लिमिटेड थी, लेकिन खैर ये चीज उन्होंने यहाँ इंप्लीमेंट करी है। इसी के साथ ही बात करें तो उन तीनों ही फोन में एक और छोटा सा डिफरेंस है, वो है डिस्प्ले के अंदर। यहाँ पे A33 में 6.4 इंच का डिस्प्ले, लेकिन इन्फिनिटी यू जो नॉच वाला डिस्प्ले होता है वो है, लेकिन ये 90 हर्ट्ज का सुपर एमोलेड डिस्प्ले। वहीं 120 हर्ट्ज का एमोलेड डिस्प्ले यहाँ पे A53 A73 में डाला है। डिफरेंस रखा है इन्होंने स्क्रीन साइज का, यहाँ पे 6.5 इंच है A53 के साथ, और जो A73 है वो 6.7 इंच के डिस्प्ले के साथ आता है। That's it, display के अंदर डिफरेंस यहाँ पे क्रिएट किया गया इन्होंने। और इसके साथ ही यहाँ पे जो उन्होंने सबसे इंटरेस्टिंग काम किया किया वो किया इसके प्रोसेसर के अंदर, क्योंकि A33 A53 में Exynos 1280 यानी कि 1280 लेके आ रहे हैं, लेकिन A73 में 778G। अब 778G हमें पता है काफी अच्छा चिप है और काफी अच्छी परफॉर्मेंस निकाल लेता है, लेकिन स्टेबिलिटी अच्छी निकलती है। और मेरे को लगता है कि Exynos 1280 के बारे में इतनी पब्लिकली इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है, लेकिन जहां तक पब्लिक डोमेन में इंफॉर्मेशन है वो देख के ये लगा कि शायद ये 778G से हल्का सा पीछे आ रहा है। और इसे आप यहाँ पे मतलब मेरा एक अंदाजा कहता है कि डिमेंसिटी 900 या 920 से कंपेयर कर सकते हैं 1280 की परफॉर्मेंस को, लेकिन फिर भी Exynos के साथ उन्होंने एक अच्छी चीज इंप्लीमेंट करी। देखते रियल वर्ल्ड वगैरह परफॉर्मेंस कैसी रहती है, डेफिनेटली उसके ऊपर भी हम डेडिकेटेड वीडियो लाने वाले, परफॉर्मेंस वगैरह कैसी रहेगी इन फोन्स की। Make sure to subscribe to the channel, इसी बात पे सब्सक्राइब कर लो। और यहाँ पे जो Snapdragon 778G है वो एक स्लाइटली सुपीरियर प्रोसेसर जो सब देखने को मिल रहा है Samsung के A53 smartphones के अंदर। इसके साथ ही बात किया तो पाँच हजार एम एच की बैटरी तीनों ही फोन में कॉमन है, वन you आई 4.1 नॉक्स सिक्योरिटी, ये जितने भी फीचर्स हम एक्सपेक्ट करते हैं A Series के अंदर वो सारे यहाँ पे आपको देखने को मिल रहे हैं। अभी बात की तो फिलहाल के समय में ये लग रहा है कि Samsung ने अपने तीनों ही फोन यहाँ पे निकाले, लेकिन यहाँ पे A73 के बारे में ये बोला था कि ये सिर्फ सिलेक्टेड मार्केट्स में जाएगा, तो देखने वाली बात होगी इंडिया में ये आता है कि नहीं आता। इसके साथ ही A33 A53 के बारे में बात है कि A53 का Samsung इंडिया के पेज पे और उनके ट्विटर हैंडल पे तो प्रमोशन है, लग रहा है कि काफी जल्दी A53 आने वाला है। लेकिन ये देखने वाली बात हो कि A33 ये लोग लाते हैं और लाते हैं तो कब लाते हैं।
मेरे को लगता है कि शायद सभी फोन आएंगे, लेकिन शायद थोड़ा गैप के साथ है, लेकिन देख के काफी अच्छा लगा। एक इंटरेस्टिंग कंसेप्ट यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है Samsung की तरफ से यहाँ पे। और हाँ, यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात बताता हूँ, जो A33, A53 में Exynos 1280 है ना, ये भी एक 5G chipset है। इस बार ये लोग पिछले साल जैसा 4G नहीं खेलने वाले, इस बार 5G के ऊपर कंप्लीटली ट्रांजिशन हो चुका है और A Series में आपको 5G देखने को मिलेगा। देखते हैं इंडिया में अब किस तरीके से आते हैं, क्या कीमत वगैरह रहती है। लग रहा है कि लॉन्च इंडिया का बहुत ही जल्दी हो जाएगा, लेकिन अभी जो इन्होंने प्रोडक्ट निकाले, जो ग्लोबल लेवल पे निकाला है, वो यहाँ पे सही काम किया कि जैसा बाहर जा रहा था वैसा इंडिया के अंदर ही आ रहा है। और A53 के बारे में बात लग रही है कि ये A52s का सक्सेसर नहीं है, जो Galaxy A52 आया था ना, ये उसका सक्सेसर है A53। तो अगर उसी कीमत के आसपास निकाल दे तो बहुत ही सही चीज होगी। और जो A52s का सक्सेसर है शायद वो A73 वगैरह हो सकता है। खैर देखते हैं आखिर उस चीज के अंदर आपको क्या चीजें देखने को मिलती है, लेकिन फिलहाल के तौर पे यहाँ पे Samsung ने सही काम किया, स्पेशली एंड्रॉइड अपडेट्स वगैरह के अंदर। देखते हैं इंडिया स्पेसिफिक और क्या चीजें देखने को मिलती है, किस कीमत पे आते हैं और यहाँ पे कितने 5G band देखने को मिलते हैं, ये एक देखने वाली बात होगी। तो आप स्टे ट्यून्ड रहिए, जैसी ऑफिशियली कुछ इंफॉर्मेशन आएगी तो यहाँ पे आपको वीडियो देखने को मिलेगा। पसंद आए तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। और हाँ, Samsung के फोन्स के ऊपर मैंने काफी इंटरेस्टिंग वीडियोस बनाए हैं, आई बटन में लिंक दे रहा हूँ, वहां जाकर उनको चेकआउट कर लेना। तो thank you video देखने के लिए, आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.